नमस्कार मित्रों, आज इस वीडियो में लेके आई हूँ Ravi_pradosh_vrat upay। आइए जानें सूर्य देव को प्रसन्न करने व शिव जी को प्रसन्न करने के लिए Ravi_pradosh_vrat के दिन कौन से उपाय करें। जो प्रदोष व्रत रविवार के दिन पड़ता है वह Ravi_pradosh_vrat या भानु अरब प्रदोष व्रत कहलाता है। इस प्रदोष व्रत का लाभ उपवास को रखकर दीर्घायु और शांति प्राप्त कर सकते हैं। Ravi_pradosh_vrat upay। Ravi_pradosh_vrat का महत्व और महिमा बहुत ही अत्यंत लाभकारी है। अगर आप Ravi_pradosh_vrat के दिन यह उपाय करते हैं तो आपकी सारी परेशानियों का अंत होता है। आइए जानें वे कौन से उपाय हैं। सूर्य प्रदोष का व्रत करके खोए हुए मान सम्मान को बहुत आसानी से पाया जा सकता है। भविष्य में उत्तम स्वास्थ्य का आशीर्वाद भी भगवान शिव और सूर्य नारायण देते हैं। इससे कुछ विशेष मंत्रों के जाप से हृदय रोग से भी आराम मिलता है। शिव सूर्य की पूजा से मिलेगी हृदय रोग से मुक्ति। सूर्य प्रदोष के दिन सूर्य उदय होने से पहले उठे, स्नान के जल में गंगा जल डालकर स्नान करें। सूर्य नारायण को तांबे के लोटे से जल में कुमकुम, शक्कर, लाल फूल डालकर अर्घ दे। अर्घ दिए हुए जल का छींटा अपने माथे पर लगाए। सारा दिन भगवान शिव के मंत्र ओम नमः शिवाय मन ही मन जाप करते रहे और निराहार रहे। शाम के समय प्रदोष काल में भगवान शिव को पंचामृत से स्नान कराएं। साबुत चावल की खीर और फल भगवान शिव को अर्पण करें। वहीं आसन पर बैठकर पंचाक्षरी स्रोत का पाठ करें। भगवान शिव की कृपा से हृदय रोग में आराम मिलेगा। Ravi_pradosh_vrat पर मिलेगा धन संपत्ति का वरदान। सूर्य प्रदोष व्रत के दिन सुबह के समय जल्दी उठकर स्नान करें। भगवान सूर्य को नमस्कार करें। पूर्व दिशा की तरफ मुंह करके लाल आसन पर बैठे और एक तांबे के लोटे में जल भरकर रखें। शुद्ध तांबे के दिए में गाय का घी भर के कलावे की बत्ती बनाकर जला लें और गणपति भगवान को नमस्कार करें। सूर्य स्रोत का तीन बार पाठ करें। अपने घर में धन संपत्ति के लिए भगवान सूर्य नारायण से प्रार्थना करें। ऐसा करने से व्यक्ति का स्वास्थ्य भी अच्छा होगा और साथ ही धन संपत्ति का वरदान भी मिलेगा। Ravi_pradosh_vrat पर करें यह महा उपाय। सूर्य प्रदोष व्रत के दिन नमक का सेवन बिल्कुल ना करें। घर का मीठा भोजन नेत्रहीन लोगों को अवश्य खिलाएं। अपने घर की पूर्व दिशा को साफ करके वहां पर एक दीपक जलाएं। गायत्री मंत्र का सत्ताईस बार जाप करें। कुश के आसन पर बैठकर आदित्य हृदय स्रोत का पाठ करें। पाठ के बाद अपने पिता या पिता की उम्र के समान व्यक्ति के चरण स्पर्श करें।